Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। बच्चों, शुरू करते हैं प्रसंग। हम पढ़ रहे हैं दो अक्षरों से बने शब्द। जैसा कि गतिविधि जो हमने की उससे आपको समझ में आया होगा दो अक्षरों वाले शब्द कैसे करते हैं। तो आज की कक्षा में आपको मैं फिर से समझा रही हूँ दो अक्षरों वाले शब्द। इस कार्य को सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तिका पर करेंगे। जैसा कि पहला शब्द दिया गया है, यहाँ चित्र दिया गया है फल का, तो फ और ल अलग अलग दो वर्णों को जोड़ के हमने बनाया फल। फल के बाद अगला चित्र है वन। वन कैसे आएगा? व और न, इन दो वर्णों को मिला के वन बनाया। वन के बाद है नल, तो नल कैसे आएगा? न और ल वर्ण को मिला के नल बनता है, न ल नल। तो ऐसे ही हम दो अक्षरों वाले शब्द बनाते हैं। अगले चित्र में दिया गया है घर चित्र। ग और र, इन दो वर्णों को मिला के बनता है घर। अगले चित्र में है बस। ब और स को मिला के बनता है ब स बस। बस के बाद अगला चित्र है रथ। रथ र और थ को मिला के बनेगा रथ। रथ के बाद हल। ह ल, ह और ल को मिला के हल। ग और ज, यहाँ पे चित्र दिया गया है गज का। ग और ज को मिला के बनेगा गज। अगला चित्र है जग। ज और ग को मिला के बनता है जग। उसके बाद आखिरी चित्र में दिया गया है धन। धन यानी पैसा। ध और न को मिला के बनेगा धन। ध न धन। तो प्यारे बच्चों, ऐसे ही दो अक्षरों वाले शब्द बनते हैं। आशा है आप सभी बच्चों को ये शब्द समझ में आए हैं और सभी बच्चे इस कार्य को पढ़कर अपनी अपनी पुस्तिका पर करेंगे। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। धन्यवाद।